यह सौफ का प्लांट है और इसमें ऊपर धेरो फ्लावर्स लगे हुए हैं अब आईए इन फ्लावर्स के अरेंजमेंट या इन्फलावर्स को देख लेते हैं जो कि काफी स्पेसिफिक है इस पर्टिकुलर फैमिली के लिए इसमें हम देख सकते हैं एक कॉमन पेडंकिल है जो ब्रांच करके धेरो पेडंकिल में डिवाइड हो जा रहा है और फिर हर एक पेडंकल से इसमें छोटे-छोटे पेडिसिल निकले हुए हैं जिसके उपर फ्लावर का फॉर्मेशन हो रहा है जो क्या फूर्ट में कन्वर्ट हो गया है देखने में ये अम्ब्रेला की तरह लग रहा है इसलिए इस तरह के इंफ्लोरेशन्स को अम्बल इंफ्लोरेशन्स कहते हैं लेकिन आप इसमें देख सकते हैं ऊपर यहां पर एक अम्बल दूसरा अम्बल तीसरा अम्बल धेर सा एक साथ इस common peduncle से जुड़े हुए हैं, इसलिए इसको compound embylia corum कहते हैं, और ये umbilifery IPAC family में पाया जाता है, इस infolocence की एक और खास बात है, इसमें अगर हम flower की height को देखें, तो हम ये देखते हैं कि सारे के सारे flower सब एक ही height पे बने हुए हैं, आपको बता दूँ कि umbilifery IPAC म पाया जाने वाला ये compound embylia corum infolocence basic infolocence cymos का ही modification है, इसमें जैसे ही flower का formation होता है, main axis की growth रुख जाती है